आयूर्वे समाधान में आपका स्वागत है आज आयूर्वे समाधान के इस खास वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं इमली खाने के कितने सारे फायदे हैं डायबेटीस से लेकर और कई रोगों को इमली यू ठीक कर देती है बच्पन में आपने इमली तो बहुत खाई होगी हो सकता है अभी भी आप खाते होंगे लेकिन क्या आप इसके फायदों के बारे में जानते हैं इमली खाने केतने सारे फायदे होते हैं इसके बारे में आप यकीन नहीं कर सकते तो आईए जानते हैं कि क्या है 7 बड़े फाइदे इमली खाने के Diabetes को कंट्रोल करने में मददगार है इमली Diabetes के मरीज़ों के लिए इमली बहुत फाइदेमंद है ये Blood Sugar Level को कंट्रोल करने में मदद करती है ये शरीर में Carbohydrates को Absorb होने से रोकती है जिसकी वज़े से Sugar Level बिगड़ता है शुगर को कंट्रोल करने के लिए एक छोटा ग्लास इमली का Juice फाइदेमंद साबित होता है इमली खाकर आप मोटापे से चुटकारा पा सकते हैं इमली में Hydrocitric नामक Acid होता है जो आपके शरीर में बनने वाले Fat को धीरे-धीरे कम करता है इसकी अलावा इमली ओवर इटिंग से भी आपको बचाती है जिससे वजन बढ़ने का खत्रा भी कम रहता है कैंसर के मरीजों के लिए भी इमली फाइदमंद माने जाती है कैंसर से बचना है तो इमली खाने चाहिए इमली में एंटि आक्सिडन तत्व पाए जाते हैं भारी मात्रा में और इसमें टैरेट्रिक एसेड होता है जो शरीर में कैंसर सेल्स को बढ़ने से रोकता है ब्लड प्रेशर की बात करते हैं ब्लड प्रेशर को भी इमली ठीक कर देती है इमली में iron और potassium होता है जो blood pressure control करने में red blood cells को बनाने में मदद करती है बिच्चु की काटने पर इमली बहुत कामाती है कैसे जान लेते हैं अगर किसी इंसान को बिच्चु काट ले तो उस समय भी इमली का इस्तमाल किया जा सकता है अगर बिच्चु काट ले तो इमली के दो टुकडे करके बिच्चु की काटी हुई जगे पर लगा दीजे फायदा होगा जलन में भी और विश्गे चड़ने में भी इम्यून सिस्टम को ठीक करने में इमली बहुत कारगर होती है अगर आपकी इम्यूनिटी कमजोर है तो आप इमली का इस्तमाल कीजे और इसकी जल्दी रोकताम के लिए इमली का सेवन शुरू कर दीजे इमली में विटुमिन C और एंटियों सिस्टम को बहतर बनाते हैं अगर आप इमली खाएंगे तो चोटी मोटी बीमारियों से यूँ बचे रहेंगे लू लगने से भी इमली आपको बचाती है गर्मी का मौसम है ऐसे में आप लू से बचना चाहेंगे तो इसके लिए आप इमली का इस्तमाल कीजे गर्मियों में अकसर लू लग जाने से तबियत खराब हो जाती है लू से बचने में भी इमली फाइदमंद होती है एक ग्लास पानी में 25 ग्राम इमली भगो कर इसका पानी पीने से लू नहीं लगती इसके अलावा इमली का गूदा हाथ पैर के तले पर लगाने से लू का असर खत्म हो जाता है तो जाना आपने कि इमली कितनी ज़्यादा फाइदे मंद है दोस्तो आयरवे समाधान जीवन जीने की पद्धती है जिसमें बताएगे नुस्के वैद्धियों की राय के मताबिक होते है जीवन को निरोग बनाने के लिए सब्सक्राइब लाइक और शेर कीजिए आयरवे समाधान